वेरी गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, I am here once again with new video of Hindi. So students, आप सभी अपनी Hindi की बुक निकालेंगे, ओपन करेंगे पेज नंबर थर्टी। बच्चों Hindi में पढ़ रहे हैं पार्ट सात मृग। आपने प्रीवियस वीडियो में इस चैप्टर का एक्सरसाइज थ्री तक कंप्लीट कर लिया है। बच्चों आज हम एक्सरसाइज नंबर फोर से कंप्लीट करेंगे। होप सारे बच्चों ने पेज नंबर थर्टी ओपन कर लिया होगा। देखते हैं बच्चों एक्सरसाइज नंबर फोर, नाम से मिलाओ। बच्चों यहाँ पर देखिए चित्र बने हैं, चित्र को उनके नाम से आपको मिलाना है। तो पहला चित्र किसका बना है? वृक्ष का बना है। और वृक्ष कहाँ लिखा है बच्चों? ये लिखा है। तो आपको इस तरह से इसे मिलान करना है। दूसरा चित्र किसका है? कृषक का, आपको कृषक से मिलाना है। तीसरा चित्र बच्चों ऋषि का बना है, इसको आपको ऋषि जी से मिलाना है। देन क्या बना है बच्चों? गृह बना है, गृह को आपको गृह जहाँ लिखा उससे ऐसे मैच कराना है। ओके स्टूडेंट, ये वर्क आप बुक में ही करोगे बेटा। देखते हैं एक्सरसाइज नंबर फाइव, सोच कर लिखो। बच्चों यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, क्वेश्चन दिए हैं, इसके आंसर को आपको सोच कर लिखना है। तो पहला प्रश्न क्या है, मृग क्या खा रहे थे? मृग मीन्स क्या होता है बच्चों? हिरन। तो हिरन क्या खा रहे थे? मृग तृण खा रहे थे। तृण मीन्स क्या होता है बच्चों? घास होता है, है ना। तो हिरन क्या खाता है? घास खाता है। ओके, देखते हैं खा। नृप के हाथ में क्या था? नृप मीन्स क्या होता है बच्चों? राजा होता है। और राजा के हाथ में क्या था? नृप के हाथ में कृपाण था। कृपाण मीन्स क्या होता है बच्चों? तलवार होता है। ओके, तो आपको खा में क्या भरना है? कृपाण। ओके स्टूडेंट, बच्चों आपको एक्सरसाइज नंबर फाइव अपनी कॉपी में करना है। देखते हैं एक्सरसाइज नंबर सिक्स, चित्र को देखकर री की मात्रा वाले शब्द लिखो। बच्चों यहाँ पर आपको चित्र देखना है और री की मात्रा वाले शब्द लिखने हैं। तो बच्चों चित्र को देखने के बाद जो पहला शब्द बनेगा वो क्या बनेगा? गृह है। ठीक है, ये बना हुआ है बच्चों, है ना। गृह मीन्स क्या होता है? घर। दूसरा शब्द क्या बन जाएगा? वृक्ष। वृक्ष मीन्स क्या होता है? पेड़, है ना, पेड़ भी बना हुआ है। घृत, घृत मीन्स क्या होता है बच्चों? घी। देखिए ये जो कृषक हैं इनके हाथ में क्या है? घृत है। चौथा क्या बने जाएगा बच्चों? मृग। ये हिरन बना है, है ना। तो यहाँ पर आप चौथे नंबर पे क्या लिखेंगे? मृग। और ये क्या बना है बच्चों? घास बना है। घास को हम क्या बोलते हैं? तृण। ओके, तो इस तरह से बच्चों आपको ये यहाँ पर जो स्पेस दिया है लिखना है और ये एक्सरसाइज आपको बुक में ही कंप्लीट करना है। ओके स्टूडेंट, आई होप बच्चों आपको exercise number four, five and six अच्छे से समझ में आया होगा। कोई प्रॉब्लम होती है स्टूडेंट तो आप सभी ग्रुप में पूछेंगे। ओके बच्चों, हैव ए गुड डे।